देखता है जो अनुकूल तता प्रतिकूल के प्रति समान बना हैता है जो धीर है और प्रशन सतता बुराई मान तता अप्मान में समान भाव से रहता है जो शत्यू तता मित्र के साथ समान विवहार करता है और जिसने सारे भौति कारण की परिप्यार कर दिया है ऐसी तकी को प्रकरती के गुणों से आटीन कहते ही जो समस्त्व पस्तितियों में अवचलित भाव से उन भक्ति में प्रभित्त होता है वे पुरंधी प्रकरती के गुणों को लान जाता है और इस प्रकार ब्रह्म के सतर तक पहुँच जाता है और मैं ही उस निराकार ब्रह्म का आश्रे हूँ जो आमर्तिर, अविनाशी तथा शाश्वत है और चरम सुप का सभाविक पद है अध्याए 15 पुरुशोत्तम योग भगवार ने कहा कहा जाता है कि एक शाश्वत अश्वत व्रक्ष है जिसकी जड़ें तो उपर की और हैं और शाखाएं नीचे की और तथा पत्यां वैदिक स्तोत्र हैं जो इस व्रक्ष को जानता है वैवेदों का ज्याता है इस व्रक्ष की शाखाएं उपर तथा नीचे फैली हुई है और प्रकति की तीन गुरुद्वारा पोशित हैं इसकी टहनी आइंद्रिय विशय हैं इस व्रक्ष की जड़ें नीचे की और भी जाती है जो मानव समाज के सकाम कर्मों से बदी हुई है इस व्रक्ष के वास्तविक सरूप का नुभव इस जगत में नहीं किया जा सकता कोई भी नहीं समझ सकता कि इसका आदी कहा है अंध कहा है या इसका आधार कहा है लेकिन मनुष्य को चाहिए कि इस दड़मूल वाले व्रक्ष को विरक्ति के शस्त्र से काड़ गिराए तद पश्चात उसे ऐसे इस्थान की खोज करनी चाहिए जहां जाकर लोटना ना पड़े और जहां उस भगवान की शरण क्रहन कर ली जाए जिस से अनादी काल से प् भवति काम को नश्ट कर दिया है जो सुखत दा दुख के द्वन से मुप्त है और जो मोहरई ठोकर परम पुरुष के शर्णागत होना जानते हैं वे उस शाश वत राज्य को प्राप्त होते हैं वे मेरा परम थान न तुसूब्र या चंद के बारा प्रकाशित होता है और अपनी या विजली से जो लोग बहाँ पहुच जाते हैं वे इस भोति जगत में फिर से नोट कर नहीं आते हैं इस बत्य जगत में सारे जीव मेरे शाश वत अश हैं बत्य जीवन के कारण वे चाओ इंद्रियों से खोर संघर्ष कर रहे हैं जिन में मन भी संबनित है इस सं प्रुक न तो समझ पाते हैं कि जीव किस प्रकार अपना शरी त्याग कर सकता है। नहीं वे यह समझ पाते हैं कि प्रकृति के गुणों के अधीन वे किस तरह के शरीर का भोग करता है। लेकिन जिसकी आँखें ग्यान में प्रशिक्षित होती हैं वे यह सब देख सकता है। आत्म साक्षातकार को प्राप्त प्रैत्नशील योगी जन यह सब इसपश्ट रूप से देख सकते हैं लेकिन जिनके मन विक्सित नहीं हैं और जो आत्म साक्षातकार को प्राप्त नहीं हैं वे प्रैत्न करके भी यह नहीं देख पाते कि क्या हो रहा है। सुर्य का तेज जो सारे विश्व के अंदकार को दूर करता है मुझसे ही निकलता है चंद्रमा दथा अगनी के तेज भी मुझसे उत्पन है मैं प्रतेख लोग में प्रवेश करता हूं और मेरी शक्ती से सारे लोग अपनी कक्षा में इस्थिर रहते हैं मैं चंद्रमा बनकर समस्त वनस्तियों को जीवन रस्तदान करता हूं मैं समस्त जीवों के शरीरों में पाचन अगनी हूं और मैं श्रास दुश्रास में रहकर चार प्रकार के अन्नों को पचाता हूं मैं तब एक जीव के हिदे में आसीन हूं और मुझसे ही स्विति, यान तता विस्विति होती है मैं ही वेदों के द्वारा जानने यूप्या निसंदी मैं वेदान का संत्रम करता तता समस्त वेदों का जानने वाला हूँ जीव दो प्रकार के है जुट तता अच्युट भोती जगत में प्रत्यक जीव जुद होता है और आध्यात्मी जगत में प्रत्यक जीव अच्युद कहलाता है इन दोनों के अतिरिक्त एक परम पुरुश परमात्मा है जो साख्षा दविनाशि भगवान है और जो तीनों लोगों में प्रवेश करके उनका पालन कर रहा है क्योंकि मैं क्षर तथा अक्षर दोनों के परे हूँ और क्योंकि मैं सरुष्रेश्ठ हूँ अतैव मैं इस जगत में तथा वेदों में परम पुरुष के रूप में विख्यात हूँ जो कोई भी मुझे संश रहित होकर पुरुश उत्तम भगवान के रूप में जानता है वह सब कुछ जानने वाला है अतेवे भरत बुत्र व्यव्यक्ति मेरी कौन भक्ति में लथ होता है यह नक्र यह ग्रेदिक शात्रों का सरवाति कुप्त अंश है जिसे मैंने अप्रबण किया है जो कोई से समझता है वह कुछ जिमान हो जाएगा और उसके प्रयास उन होंगे अध्याए सोले तैवित था आस्वरी स्वभाव भगवान निकहा है भरत बुत्र निर्भायता आत्म शुद्धी आध्यात्मी ज्यान का मुशीलन दान आत्म सैयम यक्य परायंता विदाथ्यं तपस्या सरलता तहिंसा सक्यता ग्रोध विहींता ज्याग शांती चित्रा अल समस्त जीवों पर करुना लोग विहींता भत्रता लज्जा संकर्व देव शवर्ण